दोस्तों, अगर आप अपने यूज प्रोडक्ट को या सेकेंड हैंड आइटम को सेल करना चाहते हैं, उसके लिए आपको क्लासिफाइड वेबसाइट चाहिए तो आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं post ads free India dot com पर। यह ऐसी वेबसाइट है जहां पर आप बहुत सारी कैटेगरी में आप पोस्ट कर सकते हैं और अपने किसी भी प्रोडक्ट को जो सेकेंड हैंड आइटम हो या यूज आइटम हो उसको सेल कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारी कैटेगरी दी हुई है, ऑटोमाइल, मोबाइल, बाइक्स है, motorcycle, travel, pets and animal, mobile and tablet, electronics and real estate services. और यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो आपको बहुत सारे कैटेगरी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो आप अपने यूज प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पर post ad free India dot com पर आ सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको ये भी बताएंगे post free ads India dot com पर कैसे आपको पोस्ट पब्लिश करना है इसके बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आप इस वेबसाइट का नाम देख लें, यहाँ पर यहाँ पर दिया हुआ post ads free India dot com. तो आप इस वेबसाइट पर वेबसाइट के नीचे डिस्क्रिप्शन पर जो लिंक दिया हुआ है वहाँ पर क्लिक करके आ सकते हैं। उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ साइन इन का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करना है। साइन इन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पर इंटर करना होगा। अगर आपके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो आप रजिस्टर नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर नाम लिखना है, उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड लिखना है, उसके बाद यहाँ पर रिपीट पासवर्ड, यहाँ पर एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर। उसके बाद क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके ईमेल आईडी पर एक वैलिडेशन लिंक जाएगा। उसके बाद आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका अकाउंट जो है एक्टिव हो जाएगा और उसके बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे यहाँ पर पोस्ट करने के लिए। अब आपको पोस्ट करने के लिए यहाँ पर पब्लिश लिस्टिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर इंटर करना होगा और पासवर्ड। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको कुछ जो भी सेल करना है उस कैटेगरी को आप सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे मैं इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट सेल करना चाहता हूं तो यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक्स पर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, computer accessories for sale, use refrigerator, printer, home application for sale. आप जो भी सेल करना चाहते हैं आप उसको मतलब सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर मैं होम एप्लीकेशन पर फॉर सेल पर क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एक टाइटल लिखना है। तो मैं यहाँ पर सेल करने जा रहा हूँ सेकेंड हैंड ब्लूटूथ हेडफोन। तो यहाँ पर मतलब यहाँ पर क्या कहते हैं टाइटल है, तो टाइटल में हम लिख देंगे सेकेंड हैंड ब्लूटूथ लिख देते हैं। उसके बाद हम डिस्क्रिप्शन में भी यहाँ से लिख देते हैं। अब थोड़ा डिस्क्रिप्शन में हम थोड़ा बढ़िया से लिखेंगे तो थोड़ा हम देखते हैं क्या लिख सकते हैं इसको। तो दोस्तों अभी हमने इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया, कुछ लिख देंगे कितना को आप इस कितने रुपए का इसको सेल करना चाहते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन पूछा, सेल करना है, बाई करना है, रेंट पे देना। तो हम इसे सेल करना चाहते हैं, कंडीशन न्यू है या यूज्ड है, तो यूज्ड प्रोडक्ट है हम उसे सेल करना चाहते हैं। यहाँ पर लोकेशन आपको लिखना है, ध्यान है यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करना है आपको, ना कि कंट्री। तो आपको यहाँ पर अपना स्टेट लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नाम ऑलरेडी लिखा होगा क्योंकि आपने रजिस्टर जो किया वो नाम यहाँ पर ऑटोमेटिक फैचिंग कर लेता है। उसके बाद यहाँ पर सिटी एरिया लिख देना है या सिटी नेम लिख देना है, जैसा कि मैंने लिखा हुआ। एक मोबाइल नंबर आप यहाँ पर लिखेंगे, उसके बाद जिप कोड लिखेंगे, एड्रेस यहाँ पर आप लिख देंगे मैनुअली। उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ। अब आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप क्लिक टू अपलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करने के लिए बोला तो आप यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर फोल्डर, कंप्यूटर के फोल्डर में आ जाएंगे। अब आपको यहाँ से कोई इमेज सेलेक्ट कर लेनी है जो आपको लगाना हो। तो यहाँ पर मैं लिख, लिख भी देता हूँ जिस, जिससे मतलब गूगल इमेज सर्च में जब कोई इमेज में गूगल इमेज सर्च में जब कोई जाएगा तो उसको ये मतलब यहाँ पर लिखेंगे तभी मतलब गूगल सर्च इमेज वाले जो ऑप्शन है उसमें आपकी जो इमेज है प्रोडक्ट का शो होगा। तो यहाँ पर मैंने एक इसको कर दिया और एक यहाँ पर इसको मतलब कॉपी करते हैं। दो इमेज हम यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। एक तो ये वाला कर देते हैं, इसको भी नाम दे देते हैं सेकेंड हैंड ब्लूटूथ हेडफोन। अब दोनों को अपलोड करने के बाद आपको पब्लिश आइटम पर क्लिक कर देना है। अब हम इसे पब्लिश कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पोस्ट हमारी पब्लिश हो। तो दोस्तों अभी हमारी यहाँ पर जो हमने पोस्ट किया है देखिए यहाँ पर आ चुका है। अब इसको हम व्यू करके देख लेते हैं। तो इस तरह से कुछ आ रहा है। यहाँ पर इमेज को बड़ा करते हैं। यहाँ पर post as free India dot com लिखा हुआ है। तो आप इस तरह से कोई भी क्लासीफाइड वेबसाइट क्लासीफाइड देना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर post free ads India dot com पर आकर पोस्ट कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट हो चुका है। अब यहाँ पर होम पेज पर क्लिक करते हैं तो आपकी जो यहाँ पर इमेज है यहाँ पर भी आपको शो कर रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं ये वाला आप पोस्ट मैंने किया है। तो दोस्तों इस तरह से आप क्वालिफाइड वेबसाइट पर जाकर आप अपनी प्रोडक्ट या सेकंड हैंड आइटम को आसानी से सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए।